दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और आज हम लोग प्रश्नावली 7.1 के प्रश्न संख्या 5 को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये video अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हर आने वाली video का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए video शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 5 है, किसी कक्षा में चार मित्र बिंदुओं ए, बी, सी और डी पर बैठे हुए हैं, जैसा कि आकृति 7.8 में दर्शाया गया है। यहाँ आकृति 7.8 दिया हुआ है और इसमें ए, बी, सी और डी चार बिंदु है और चारों बिंदु पर चार मित्र बैठे हुए हैं। चंपा और चमेली कक्षा के अंदर आती है और कुछ मिनट तक देखने के बाद चंपा चमेली से पूछती है, क्या तुम नहीं सोचती हो कि ए बी सी डी एक वर्ग है? चमेली इससे सहमत नहीं है। दूरी सूत्र का प्रयोग करके बताइए कि इनमें कौन सही है, चंपा सही है या चमेली सही है। तो ये बताने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा कि ए से बी की दूरी, बी से सी की दूरी और सी से डी की दूरी और डी से ए की दूरी, ये चारों दूरी निकालना होगा। अगर चारों दूरी बराबर हो जाएगा तब तो ये वर्ग होगा और चंपा सही हो जाएगी। अगर चारों दूरी बराबर नहीं होगा, इसका मतलब ये होगा कि ये वर्ग नहीं है। तो हमें क्या करना है कि बिंदु ए का निर्देशांक सबसे पहले पता करना है, जो कि एक्स का मान क्या है 3 और वाई का मान है 4। बी का निर्देशांक क्या है, देखिए एक्स अक्ष क्या है 6 और वाई अक्ष है 7, यानी कि छः कॉमा सात हो जाएगा। सी का मान क्या हो जाएगा 9 और 4, डी का मान हो जाएगा छः कॉमा एक। ठीक है, तो सबसे पहले जो बिंदु दिया हुआ है इस बिंदु को लिख लेते हैं। ठीक है, तो लिखेंगे हल आकृति से स्पष्ट है कि बिंदुएं ए, बी, सी और डी के निर्देशांक क्रमशः क्या है। देखिए सबसे पहले ए है तो यहाँ ए का निर्देशांक लिखना है। ए का निर्देशांक है तीन और कॉमा चार। ठीक है, तो ए हो जाएगा तीन कॉमा चार। अब हमें लिखना है बी का निर्देशांक, जो कि एक्स अक्ष क्या है छः और वाई का मान क्या है 7, यानी कि छः कॉमा सात। इसके बाद सी है, सी का है नौ कॉमा चार, नौ कॉमा चार और डी का है छः कॉमा एक है। अब दूरी सूत्र का प्रयोग करने पर, ठीक है। तो दूरी किसका निकालना है, ए से बी की दूरी निकालना है, तो लिखेंगे ए बी बराबर अंडर रूट क्या होता है, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ ए बी का निकालना है तो ये, ये इस बिंदु और इस बिंदु में चलेंगे, ठीक है। तो ए है एक्स वन, ए है एक्स टू, ए है वाई वन और ए है वाई टू, ठीक है। तो हमें एक्स टू में से एक्स वन को घटाना है, यानी कि छः में से तीन को घटाना है, तो ये हो जाएगा छः माइनस तीन, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा देंगे, प्लस है तो plus Y two minus Y one, A है वाई टू और ए है वाई वन, यानी सात में से चार को घटाना है, सात माइनस चार इसका स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा, देखिए छः में से अगर हम तीन को घटाते हैं तो क्या बचता है तीन, तो ये हो जाएगा तीन का स्क्वायर, प्लस है तो प्लस देंगे, सात में से चार को घटाएंगे तो बचेगा तीन, इसका स्क्वायर, तो ये हो जाएगा तीन तिया नौ प्लस तीन तिया नौ, यानी अंडर रूट क्या हो जाएगा अट्ठारह। देखिए अब आप इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं या चाहे तो इसको रूट से बाहर भी कर सकते हैं, जैसे अठारह का रूट निकालना है क्या, तो क्या हो जाएगा दो, नौ दूना अठारह, तीन से तीन तिया नौ, यानी कि अंडर रूट अठारह का क्या होगा अंडर रूट दो गुने तीन गुने तीन, ठीक है। तो यहाँ तीन दो बार है तो एक बार लिखेंगे बाहर, ठीक है, और जो बच जाएगा उसको अंडर रूट कर देंगे, ठीक है। तो क्या हो गया तीन अंडर रूट दो, तीन अंडर रूट दो, ठीक है। ये किसका मान आया, ए बी का मान आया। अब हमें निकालना है बी सी, क्या निकालना है बी सी निकालना है, तो लिखेंगे बी सी बराबर, फार्मूला यहाँ पे लिखा हुआ है, आप इसी फार्मूला के हिसाब से चलेंगे, ठीक है। मैं डायरेक्ट बना दे रहा हूँ। अब बी सी में घटाना है, ए है एक्स वन और ए है एक्स टू, ए है वाई वन और ए है वाई टू, ठीक है। तो एक्स टू का मान क्या है नौ और एक्स वन का मान है छः, यानी कि नौ में से छः को घटाना है, तो ये हो जाएगा नौ माइनस छः का square plus Y two minus Y one, Y two का मान क्या है चार है और वाई वन का मान क्या है सात, यानी कि चार माइनस सात करना है, इसका स्क्वायर, तो ये हो जाएगा, देखिए नौ में से छः को घटाएंगे क्या बचेगा तीन, तो तीन का स्क्वायर प्लस है तो प्लस देंगे, और प्लस का चार है और माइनस का सात है तो ये बचेगा माइनस का तीन, इसका स्क्वायर करेंगे तो तीन का स्क्वायर क्या होगा नौ होगा, प्लस माइनस तीन का स्क्वायर यानी कि माइनस तीन गुने माइनस का तीन, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, और तीन तिया नौ, तो ये हो जाएगा प्लस का नौ, ठीक है। फिर हो जाएगा प्लस का अंडर रूट अठारह, ठीक है। और फिर इसका अगर हम रूट निकालते हैं तो क्या आया था रूट अठारह का तीन अंडर रूट दो, तो क्या हो जाएगा तीन अंडर रूट दो, ठीक। फिर हमें क्या निकालना है, ए बी निकल गया, बी सी निकल गया, तो अब निकाल लेते हैं सी डी, क्या निकाल लेते हैं सी डी, ठीक है। तो सी डी में देख लेते हैं क्या है, यहाँ है डी का मान और ए है सी का मान, ठीक है। तो X one, X two, Y one, Y two, तो छः में से नौ को घटाना है, तो छः माइनस नौ इसका स्क्वायर प्लस है तो प्लस देंगे, और Y two minus Y one करना है, वाई टू का मान एक है और वाई वन का मान चार है, तो ये हो जाएगा एक माइनस चार का स्क्वायर। तो क्या हो जाएगा, देखिए प्लस का छः और माइनस का नौ क्या बचेगा, माइनस का तीन इसका स्क्वायर, प्लस है तो प्लस देंगे, तो ये हो जाएगा माइनस का तीन इसका स्क्वायर, तो माइनस का तीन गुने माइनस का तीन क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस तीन तीन नौ, यानी कि प्लस का नौ और इधर हो जाएगा प्लस का नौ, यानी कि प्लस का क्या हो जाएगा अंडर रूट अठारह। अगर हम इसका रूट निकालते हैं तो क्या बचेगा, तीन अंडर रूट दो, ठीक। अब हमें निकालना है डी ए, तो अंडर रूट देखिए अगर हम डी ए में चलते हैं तो ए हो जाएगा एक्स वन, ए हो जाएगा एक्स टू, ए हो जाएगा वाई वन और ए हो जाएगा वाई टू। तो छः में से तीन को घटाएंगे और एक में से चार को घटाएंगे, ठीक है। तो छः माइनस तीन का स्क्वायर प्लस एक माइनस चार का स्क्वायर, तो छः में से तीन को घटाएंगे क्या बचेगा तीन, इसका स्क्वायर प्लस प्लस का एक और माइनस का चार, ए बचेगा माइनस का तीन इसका स्क्वायर, तो तीन तीन क्या हो जाएगा नौ और प्लस माइनस का तीन और माइनस का तीन, ठीक है, माइनस का तीन गुने माइनस का तीन माइनस माइनस प्लस तीन तीन नौ, क्या आया प्लस का नौ, तो ये हो जाएगा प्लस का अठारह। अगर हम इसका रूट निकालते हैं तो ये हो जाएगा तीन अंडर रूट दो, ठीक है। आप यहाँ देख सकते हैं ए बी का मान आया तीन अंडर रूट दो, बी सी का मान आया तीन अंडर रूट दो, सी डी का मान आया तीन अंडर रूट दो और डी ए का मान आया तीन अंडर रूट दो, यानी कि चारों दूरी क्या है बराबर बराबर है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर डी ए बराबर क्या आया तीन अंडर रूट दो, यानी कि सबका दूरी क्या है समान है, ठीक है। इसलिए चंपा सही है, चंपा सही है, यही क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार की कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो unlock study के प्लेलिस्ट में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।